है光 को कुई नीख है तो यहांपर आ जाते हैं फंक्शन के उपर में समारा क्या होता है वो देख लेते हैं फंक्शन कुछ नहीं है बस हमारे जो कौड का तो यह वाला है, तो how we used to do it, पहले हम लोग कैसे करते थे, पहले हम लोग इस तरह से लिखते थे, ठीक है, public class और वो सब नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, तो मैं लिख रहा हूँ सीधा, public static void main, ठीक है, क्या होता है, string args, होत अच्छा, आदे लोग भूल गए होंगे, चलो, य int b equal to, जो भी आपको देना है, correct, yes or no, इसी तरह करते थे, चलो, आजाते हैं, तो यह हो गया, और इसके बाद क्या करते थे, इसके बाद हम लोग करते थे, int c equal to, या कुछ भी दे दो, int sum दे दो, जो नाम देना है दे दो, int sum, ठीक है, equal to, क्या करोगे, a plus b, ठीक है, और यहा पर करोगे, sum को, right, yes or no, correct, yes or no, यही करते हो, यही प्रोग्राम हम दो गाश्तक करते हैं, ठीक है, तो लेकिन अगर तुम यह देखोगे, यही प्रोग्राम हम लोग लोग लिख रहे, बस यह इसी फाइल तक ही चलेगा, इसका कोई code को हम कहीं पर use नहीं कर सकते हैं, क्या ब हाँ, बहले दूसरा main करके method लिखो, because we can write multiple main methods, बता है न, हाँ कि न, yes, we can have more than one main method, लेकिन कौन सा main method चलेगा, बता हूँ, इस्ट्रिंग आग्स वाला, इस्ट्रिंग आग्स वाला चलेगा, perfect, ठीक है, अच्छा यह प्रोसेस तो क्या बोलते हैं, जहां पर मेरा सारा method का नाम main है, क्या बोलते हैं, इसको, just checking on the knowledge, इस्ट्रिंग अर्गुमेंट लाइज, method overloading बोलते हैं, नाम सेम है, बाकी parameter दीना चेंज होगा, है क्या नहीं, तो method overloading का concept हो, ठीक है, चलो, तो याद रखो, अगर method name सेम है, तो दो ही चीज़ हो सकता, method overloading या method overriding, और method name, अगर class name के ऐसा होता तब, क्या होता, क्या बोलते हैं, तो ये तो हमारा concept पुराना वाला, just recapulate कर लिया, लेकिन आ जाते हैं, वापस से functions पे, तो इस तरह से लिखते हैं, यूसूप ऐसे लिखते हैं थे न, yes or no, बताओ, यूसूप ऐसे ही लिखते थे थे न, तो ऐसे रहो, अगर छूट जाओगे बीच से तो फिर भूल जाओगे, तो ये code को फिर से लिखते हैं हम लोग, तो यहां एक doubt करके बना लेते हैं, यहां फिनिश करते हैं, यहां फिनिश करते हैं, एक doubt बन गया, तो doubt के अंदर आते हैं, functions को से समझे ही कोशिश करते हैं, why exactly we want a function और क्या क्यों करना है, तो एक class बनाते हैं, जिसमें क्या करते हैं, add two no's, टेक है, मैंने नाम दे दिया, add two numbers, और यहां फिनिश करते हैं, और यहां फिनिश करते हैं, और यहां पर आने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, जो अभी तक प्रोग्राम लिख रहे तो वही करेंगे, public stat appointment के अंदर में, तो int a, यह नहीं लिते हैं, देखो, अब हम लोग आदर थोड़ा change करेंगे, variable का नाम थोड़ा meaningful लेंगे, a और b नहीं लेंगे, क्या लेंगे, num one, number one equal to, क्या बोलेंगे इसको, चलो, इसके अंदर होगे हैं मेरा 10, तेक है, int number two equal to, अब थोड़ा हम लोग अच्छा बनेंग यह num one और num two ले लिए हम लोगों ने, और अब क्या करते हैं इसके बाद, int sum, जो भी हमारा sum है, sum equal to, क्या करेंगे यहाँ पे, चलो, num, sorry, num one, plus num two, num two, ठीक है, और उसके बाद क्या करेंगे, system.out.println, और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, sum को print करता है, ठीक है, अब बताओ तो क्या यह code को हम किसी दूसरे class से use कर सकते हैं, क्या यह possible है यह use करना, guess करो, क्या यह possible है, क्या यह दूसरे class हम सको use कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, राइट, नहीं कर सकते हैं, यूसूफ कर सकते हैं, क्या, क्योंकि main method के अंदर जो code लिखा है, वो call नहीं हो, correct, main method के अंद लो की एक और बनाता हूँ जहाँ पर मुझे निकालना है average of two numbers क्या निकालना है average two no's ठेक है यूसूफ कैसे निकलता average कौन बताएगा average कैसे निकलता है इसके बाद इंट यहां पर देदिया नम टू इक्वल टू इक्वल टू इसके बाद क्या करना है बताओ अब इसके बाद क्या इंट एवीजी लिग देते हैं नाम ठीक है थोड़ा मिनिग दे रहें नाम में तो इंट एवीजी इक्वल टू सम डिवाइड वाई वह शूर हो है प suppression और यहां पर हमारा क्या हो जाएगा यहां पर मोटाइब धित्षा करते हूं एग अन इस कPE इनला तो यहां देख होगा त्युसकर करना रहा है किए प्रोग्रेंज जो मैंने लिखा है एक लिखाया है एक लिखाया है एक लिख लोग नहीं है अलग है बागि सब सेम है है कि यूसुफ बाखी लोग बताओ जिसको फंक्शन से इशू हो रहा था बताओ सेम है की नहीं है अगर इसके बाद हमको फिर कोई ऐसा काम करना है जहां पर हमको दो नंबर को एड़ करना है तो फिर से तुम यह लिखोगे सम वाला पार्ट तो यह क्या करें यह बार बार लिख रहे हैं अब आजब बार बार लिख कर दो और जब जब जरूरत है जहां-जहां जरूरत है मुझे बुला के लेलो इस्तमाल करलू यूज करलो ठीक है तो अब देखो यह क्या बोलता है यह बेसिकली क्या हो रही है हम लोग दो नंबर पास कर रहे है और वो दो नंबर का हमको सम कर की अगर तुम इसको देखो के ध्यान से, ये वाला पार्ट, दोनों में बिल्कुल सेम है, उसमें ना तो number change है ना कोई कुछ change है, दोनों में बिल्कुल सेम है, int sum equal to num1 plus num2, और यहां पे भी देखो, int sum equal to num1 plus num2, बिल्कुल सेम है, है ना, हा कि ना, कुछ एक जरा change नहीं है इसमें, दे अपना ये ऐसा machine बना लो, machine समझ लो एक तरह से, ठेक है, सुनलो, mechanical और civil वाले जादा हो, ठेक है, कि वो machine बना लो, उस machine के अंदर डालो, और वो machine तुमको output क्या देगा, output तुमको sum कर के देदेगा, समझ गए, तुम उसके अंदर क्या डालो, युसुफ, civil से हो ना, याद ह है, वो तुमारा जो mixture बनता है, जब लो घर बनाने तरह पहले जो तुमारे machine होता है, गोल, उसके अंदर कुछ डालते हो, डालते होगे ने, डालते हो, तभी तुमको कुछ output मिलता है, सारा कुछ mix होगे, आकरी में output मिलता है, तो वो एक machine है, जिसका काम क्या है, कि तुम उ कुछ भी डालोगे, वो उसका जो काम है, वो काम करके तुमको output दे रहेगा, यह सुन, बस यही है, functions यही है, ठीक है, अब बताओ, यह जो machine है, यह machine जिसको जरूरत पढ़ती है, वही बुलाता है, सब को इसको call तो नहीं, यह तो नहीं करता है, बताओ, सब को हरीता है, क्य क्या है, तो क्या हम खरीद लें, नहीं खरीद देंगे, हम उस machine वाले को call करेंगे, मतलब उस machine के अंतर अपना समान डालेंगे, मतलब, जैसे भी भाडा मेलो जो दो, उसके अंदर डालेंगे, मेरा समान होगा, हमको output मिल जाएगा, मेरा काम हो जाएगा, राइट, यह सब ल मशीन ऐसे करके लिखता हूँ देखता हूँ आ रहा है कि आप यह वाला देखो दिख रहा है यह इस तरह का देखे हो कि यह दो इस तरह का मशीन देखे हो जनरली गाड़ी में लगे लग क्या आता है साथ यार मुझे नाम नहीं पता है डिविल से रही हो तो हम लोग करते हैं आपना मशीन में काम करके हमको आउट्पू देना यह वा सारा मिक्स करके देता है इस वाले काम करेंगा इसको क्या देंगे इसको डालना होगा तब ही हमको कुछ मिलेगा अब कुछ-कुछ मशीन है जो बीना डाले तुमको देती है और कुछ मशीन है कि उसमें कुछ-कुछ समान डालोगे तब तुमको देगा एसा समझ जो धियान बना लो कि कुछ-कुछ ऐसा भी है कि बिना है तुमज reiro नंबर तो चाहिए तो यह बोलता है क्या कि अलग से function बना लो और इसको जहां से call करना है, जिसको जरूरत है, सब को इस्तमाल कर लो, तुम इसके अंदर बस अपना दो number डालो, तुमको output देगा, तुमको add करके, ठीक है, तो बस यही करना है, तो हम लोग एक machine बना लेते हैं, machine का नाम क्या दे र चाहिए, तो हम क्या बोलेंगे, sum का type क्या, integer type, क्योंकि हम integer दे रहे हैं, तो integer में लेगा int, और यहां पर चलो machine का नाम हम दे दिये, sum, ठीक है, या फिर add, addition कर देते, add, add to number कर देते, add to number, ठीक है, यह machine का नाम हम दे दिये, और इसके अंदर हम दो number इसको देंगे, इसके अं तो यहां पर क्या डालोगे, int, या तो no1, int, no2, ठीक है, तो यह दो machine हो गई, यह machine आपका बन गया, ठीक है, बाहर तो सिर्फ देखने में यह machine लग रहा है, यह क्यों error दिखा रहा है, अच्छा ठीक है, यह तो return type डालना है, ठीक है, तो यह machine क्या करेंगे, कुछ नहीं करे तो चलो बस यह जो line लिखे हो, यह line को एक बार लिखो, यहां से cut कर लो, control X, यहां पर लाओ, control V, डाल दिया, और यहां पर क्या है, इसके अंदर जो समान है, उसी से काम होगा, समान किसके अंदर क्या है, no1 एक समान है, और दूसरा समान कौहन है, बताओ, no2, correct, अब यह अ यहां से return कर दो, यहां से, तुम अपना process कर दिया, process करने के बाद तुम जो तुम्हारा last में तुम्हारा तुमको जो भी भेजना है, ठीक है, वो चीज़ तुम भेज दो, तो सम के अंदर हम लोका result आ जाएगा, तो सम को भेज दो, ओक यह सम भेजा गया, समझ गया, क्या ह हो रहा का नहीं, कि यह अब हम machine बनाएं और इस machine के अंदर कभी भी हम कोई भी दो number को देंगा, तो वो add कर के हमको देगा result, कोई भी दो number को देंगा तो, ठीक है, तो आओ देख लेते हैं यहां पर, दो number को देख देखते हैं, अब यह machine को तुमको बुलाना कैसे है, तो यहां पर हम लोग को क्या-क्या चीज का ध्यान देना होता है, अब वो देखना, ठीक है, सबसे पहला, जो हम लोग यह machine बनाएं, function जो बनाएं, function बोलेंगा, बार-बार machine नहीं बोलेंगे, ठीक है, बना तुम लोग जाके interview भी machine बोल दोगे, ठीक है, तो यहां पर यह करते है, तो method क्या है, static method है, ठीक है, हम लोग क्या हो गया, तो सबसे पहले, function का type क्या है, function type क्या है, static है, correct, yes or no, ध्यान दो, किस-किस चीज पर ध्यान देना है, सिरह मैं नीचे लिख रहा हूँ, ठीक है, static है, ठीक है, तो static function को call करने क्या तरीका है, class name, जिस भी class के अंदर लखा गया है, उस वाले class का नाम, dot method का नेम, ठीक है, और अगर parameter है, तो bracket के अंदर parameter जाएगा, तो बताओ, यहां पर parameter है, तुमको दो value भेजना है, ठीक है, तो यहां पर तुमको जो भी भेजना है तुम भेज सकते हो, लेकिन हम तो, यहां पर क्या है, num1, num2 को भेजना है यही करेंगे ठीक है तो फंक्शन का टाइप समझ मा आ गया अब दूसरा चीज ध्यान देना है फंक्शन इस रिटर्निंग सम्थिंग और नॉट तुमको कुछ आउटपुट उससे मिल रहा है कि ने देखो यहां से रिटर्न कर रहे हो रिटर्न कर रहे है तो बता हो यह क्या है संक्शन रिटर्न कर रहा है यह करेट यह यह उनओ और यह दो कि je गिरने देते हो नहीं ना कोई कंटेनर लगाते हो सो कलेक करने के लिए सब्सक्राइब जिसमें वो आके गीरे करेक्ट भोलो हां की ना या या इतना अच्छा सिविल का एक्जामपल लाला के दे रहा हो तब भी तुमनों नहीं बोलते हो चलो येस और अगर कभी भी होगा तो तो तुमको कंटेनर लाके स्टोर करना अब डेखो वो जो समान खेक रहा है किस टाइप का है अब बता वूसूफ क्या अगर मुझे ये वाला सम करना यesz दो नंबर का सम करना है सिधा इस मशीन को बोलेंगा बहुद着 सम कर के दो गुलेंगे नहुं थेक ये कर ये से पहल selber चारण के बुस्या देना सिस्क्रीए नि देना प्फर ये किस टाइब का फंक्षन है? Static. तो इस वो कॉल करने का तरीका क्या है? कॉल करने का तरीका है ch 앞에 class name. टो class name मेरा रखिया है add tono's. Ctrl-c, Ctrl-v, add tono's कर दिये силь Pierce class name dot. Method का नाम, Method का नाम क्या है add tono, ठीक है? अरे दोनों में हो गया है, छेक है。 अब यह देखो क्या क्या मैंने मैंने कहा कि भाई यह class का यह method को कॉल कर रहे हैं और इस method के अंदर यह क्या लेता है देखो इसके अंदर दो value लेता है सिर्फ 2 value अपने मन से 3-4 मत डाल देना क्योंकि जतना उसको डालने का समान वहीं डालेगा एक्स्ट्रा कुछ ने डालेगा ठीक है तो दो value तो कौन-कौन सा num1 num1, num2 ठीक है यह हो गया अब आगा दो यहाँ पर semi-colon ठीक है यह देखो error नहीं देगा लेकिन कभी भी आप आके दूसरा चीज़ क्या चेक करना है क्या यह value रिटर्ण कर रहा है यहाँ पर भी तुमको दिख जाएगा किस type का value रिटर्ण कर रहा है इंट टाइप कर रहा है yes or no कर रहा है तो बस यहाँ पर लगाओ int यहाँ पर res लिखो यह result लिखना है जो लिखना है लिख लो मैं result अब लिख दे रहा हूं तो अब बताओ यहाँ पर क्या हुआ यह दो नंबर इसके अंदर गया 10 गया यह जो नंब वन के अंदर जो भी value है नंब वन के अंदर क्या है 10 है तो अनो के अंदर क्या हो गया इसके अंदर 20 आ जाएगा अपना value को सीधा सीधा मैप कर देता है सीधा सीधा उसी के अंदर डाल दिया अब यह क्या किया अब यह अंदर में आया अब इसको सिर्फ NO1 और NO को जानता है यह NO2 को यह दोनों को add किया और एक लो int सम के अंदर store किया ठीक है तो इसके अंदर क्या 10 और 20 जो दिए कितना store ह अब इसको बोले है कि चलो 30 हो गया अब चलो समान को बाहर पेको यह समान को 30 को बाहर फेक दिया यह 30 को बाहर फेका तो हम लोग जब इसको call किये थे जब लोग इस call किये थे तो इसका 30 store कहा हो गया अब देखो यहां पर रहन करके देखो तुम्हारा आंसर बिल्कु सही देगा, देखो दे रहा है 60, 40 और 20, 60 हो गया, हो गया न, अब तुम आओ average of number, यहां पे बोलोगे भाई, यहां पे भी तुम मशीन को इस्तमाल कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं, दो नमबर डालेंगे, वो मशीन हमको सामला के दे देगा, मशीन दो बन चुका है, बन चुका है कि ने बन चुका है, बन चुका है न यूसूफ, बन चुका है, अब सीधा आओ, उस मशीन का नाम क्या है, सीधा देखो, यह मशीन कहां पर, सॉरी, यह मशीन का सब से पहले तुमको देखना मशीन का टाइप क्या है, यानि यह फंक्शन का टाइप किया है फंक्छन का टाइप क्या है what how कैसे करेंगे starting method का करेंगा तरीका क्या है अब कॉन सा क्लास नेम सवाल यह आता है तो क्लास नेम वही होता है जिसके अंदर ये मेथड लिखा हुआ है ये मेथड कॉन से क्लास के अंदर लिखा है इसके अंदर अग्या अब अब इसके अंदर अपर को पी करो control-c यहां पर आओ control-v-paste मारो डॉट लगाओ ठीक है और यह देखो add to no method आगया हो गया अब इसके अंदर तुम को पास करना तक कर दिये अब जाके देखो वापस से यह जो machine है भाई साथ is it returning anything return कर रहा है return कर रहा है तो समान को जमीन में तो गिरने नहीं दे सकते हैं तो कहीं तो store करना होगा तो चलो कर दो इस बास इंट मानलो सम में इस टोर कर दें सम इकवल टू लो हो गया काम खतम देखो वही machine को हम लोगों ने इस्तमाल कर लिया किया कि नहीं किया अगर इसका यहां पर चेंज कर दो यहां पर कर दो यहां पर 60 कर दो 60 30 कर दो 90 90 डिवाइड बाइड टू पॉटिफाइफ आनसर आना चाहिए देखो आ गया तो हुआ क्या function क्यों इस्तमाल होता समझ गया एक बार बना लो तो जावा बोलता बार बार लिखने की जरुवत नहीं है मेरे दोस्त एक बार लिख लो एक बार मशीन बना लो उस मशीन को जितना चाहिए इस्तमाल करो ठीक है समझ गया कहानी क्या है functions का समझे की नहीं समझे अब आप लोग ठीक है एक फूरा सा डाउट है हाँ बिल्कुल पूछे वो जो पैरामेटर हम लोग देए हैं फंक्शन में तो अगर अगर मालीजी हम लोग देते पैरामेटर तो यह फिर एलिजिबल नहीं रहता ना देखो यह तुम जो मशीन बनाए हो यह तुम्हारा दो ही नंबर के लिए काम करेगा ना तुम अब मशीन मशीन बनाओगे जैसे हमारा क्या होता है अभी अब एसी का होता है ना एक टन का एक होता हूं है तो एक देड़ और दो मैं जानता हूं तो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि बाई दो टन का आसी है और उसके साथ जो आगे लगता है बैट मान लो वो compatible है नहीं तो कैसे तुम लगा दोगे नहीं लगा सकते हो ना करेक्ट यह सौनो जो हमारा प्लग होता है मान लो उसमें दो ही पिन गुसने वाला प्लग है अब तुम उसके अंदर तीन पिन लागे घुसाओगे घुसेगा नहीं घुसेगा ना करेक्ट यह सौनो तो वह कैस अंधर तुम जितना प्ले बनावगे उतन नहीं दे सकते हो अगर तुम को तीन के लिए था तुम को फिर तीन के लिए मशीन बनाना हो ना कौन सभी बात है यहाँ पर लाओ जितनाICE तुम प्लस नो थ्री इसका नाम भी थोड़ा सा चेंज कर दो त्री होग यह काम खता हुआ बना की नहीं बना इसा ही है यह मत सोचो कि जो बना दिया है तो जो बना है जिसके लिए बनाए बस उसी के लिए रहेगा ऐसा नहीं किसी और के लिए तो एक दम स्पेसिफिक रहना है इस सब चीज के लिए तो यह तो समझ गए कि थोड़ी थोड़ी भी चेंजस रहेगी तो बाई अलग बनेगा सेम नहीं हो सकता है और याद रखो जो पैरामेटर पास कर अब तुम बोलो कि भाज़ान भाई यहां दो इंटीजर डाल रहे हैं उसमें क्या होता है तीन तरीके से अलग होता है ना क्या क्या तरीका है एक तो अगर मान लो एक तो है कि तुम्हारा पैरामेटर जा डिफरेंट तुमने क्या कर एक है गया देखो यह हो गया दो पैरामेटर इसमें हो गया तीन पैरामेटर तो पैरामेटर डिफरेंट पर फिर हो जाता है तीसरा क्या होता है सीक्वेंस ऑफ दा पैरामेटर गोंट यह तीन चीज ज्याद रखो इस वज़े से यह अलग होता है तो अभी हम लोगों ने क्या देखा हम लोगों ने या देखा कि कैसे हम लोग स्टाटिक मेथट से रिटर्न अगर कुछ कर रहे हैं तो कर सकते हैं करेट यह सोनो तो थे पैजन अब लो इस पब्लिक स्टाटिक कॉल फंक्शन नेम और प्लास कॉल कर रहें नाट नंबर को उसमें इंट एनो वन और एनो टू देते हैं तो उसका थोड़ा फ्लो समझ में नहीं आ रहा कि उपर नम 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 टू लेते हैं थोड ठीक है आजाओ होता क्या देखो एक जगा से मैं से कॉल करकर दिखा रहा हूं अभी जो कर रहे हैं उसी कॉल करते हैं ठीक है तू मान लो यहां से मैं अपने में मेथट से क्योंको देखो हमेशा याद रखो प्रोग्राम वहीं चलता है सिर्फ में मेथट के अंदर जो कर दिया है यह में मेथट के अंदर मत लिख देना में मेथट के अंदर फंक्शन नहीं होता है ठीक है यहां पे नेस्टेड फंक्शन का कॉंसेट नहीं है यहां पे में मेथट आपका बंद हो गया लेकिन क्लास के अंदर होगा देखो यह क्लास यहां बंद हो रहा है ठीक ह चलो आओ, अब आते हैं आमीर के question के उपर मैं, आमीर का जो question है, वो कुछ इस्ता रखा है, कि suppose हम लोग call कर रहे हैं, जैसा मैं call भी कर रहा हूं, चलो, int res equal to, जो भी हमारा class name था, add to no था शायद, add to no, ठीक है, dot, इसके बाद क्या था, add to no method, है ना, ये था, correct, और इसके बाद हम लोगों ने याद दिया था, तुम्हारा num1, comma num2, correct, यही दिया था, यह दिया, यह हम लोग call कर रहे हैं, और यहां पर हम लोग है num1 और num2 दिया हुआ है, int num1 equal to, मानलो 10, और int num2 equal to, मानलो 20, ठीक है, तो यह हम लोग call करने के जगा में यही कर रहे है, main method के अंदर यही लिख रहे हैं, हाँ कि ना, बताओ, ठीक है, उसके बाद तुम result का साथ जो करना है करो, मुझे उससे मतलब नहीं, ठीक है, और जा हम लोग method कुछ इस तरह से लिखा, यह वाला नाम होगा उसका, ठीक है, के अंदर मैंने लिखा है, int no1, int no2, और उसके बाद यहाँ पे खोला है bracket, और उसके बाद क्या है, यहाँ पे int sum equal to, या s equal to, जो भी है, ठीक है, मैं इस लिख रहा हूँ, no1 plus no2, और उसके बाद क्या है, return s, ठीक है, यही है program, correct, तो यहाँ तकलीफ जो है, यह आपको तकलीफ यह दे रहा है, ठीक है, यह यह N1 जो यहाँ दे रहे है, यह N2 दे रहे है, यह N0 और N2 को से बन जा रहा है, यह इन तकलीफ है, यह कुछ नहीं है, यह देखो, यह बोलता है, कि भाई, यह हम बोलता है, कि हम अपने समान के सा लगा समय है और अगला या चले गा तो यह जाएगा टीड करेक्ट यानि अगर यह ज konnte कि अपास करें तो stand किहां यांसे क्या पास हो रहा है टेन और फै क्लिषिंट एन्देशारा है यह कुछ इन तर भेज रहे हैं है यह मैं अदरम पर बेज रहें यह चेटम षञिए 20 कों अंदर भेज रहे हैं, कि जाओ तुम यहां से, ठीक है, भेजे, तो यह method रीड करता है, जो तुम भेजते होना, तो पहला वाला आके इसके अंदर store हो जाता है, तो एक और जगा बनता है memory में, जिसका नाम होता है, NO, NO1, जो नाम दोगे वो होगा, NO1, और दूसरा वाला अगर तुमको जो नाम दे ना वो दे दो, NO2, ठीक है, तो पहला वाला जो value है, मेरा यह वाला 10, तो 10 आके इसके अंदर आ जाता है, store हो जाता है, और यह NO2 है, यहां के तुमारा 20 यहां store हो जाता है, समझ गए, अब तुम वैसे ही काम करोगे, NO1 को तुम N1 का हिसाब से काम करो, और N2 जो है, N2 को तुम N2 के हिसाब से काम करो, समझ गए, कहानी क्या हो रहा है, सिर्फ इसका value अपने सामने सामने वाले के अंदर आके बैड़े आता है, समझ गए, जो उसके साथ में मिला हुआ होगा, उस method के अंदर, उसका value उसके अंदर चले जागा, understood, बाई, वो value भेजोगो, वहाँ copy हो जाएगा, यहां पे लो ना, तुम 90 और 80 कर दो लो, तो भाई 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 भी भी तो भेज रहे हो, यह अंदर अभी तुम को क्या कहा, वो machine के अंदर तुम value, मतलब समान को भेजोगे, तब ना, तुम आउटपुट मिलेगा, यह नहीं, method को call कर र method को call करें, यानि तुम समझ लो, तुम अपने दोस को phone लगा रहे हो, और उसको तुम बोल रहे हो, कि भाई तुम को हम 20 रुपया देंगे, और तुम को 30 रुपया देंगे, तो तुम बताओ कितना होगा, तो तुम्हारा दोस महां से क्या बोलेगा, समझ गए, call कर रहे हो यानि तुम call करें हो, तुम्हारा दोस का नाम मालो, add to no method नाम है, या तुम्हारे दोस का नाम चलो, नामी लिख देतें दोस का, ठीक है, मालो तुम्हारे दोस का नाम राकेश, ठीक है, यहां पर दोस का नाम राकेश, ठीक है, तुम क्या किये, तुम राकेश को phone लगाए, ठीक है तुम राकेश को फोन लगाए कि भाई तुमको नाइंटी और एटी दे रहे हैं तो राकेश क्या करेगा अपना दिमाग में और न रिटन कर लिया और उसके बाद प्लस किया कितना मिला उसको मिला 170 170 तुमको तूरंत रिटेंड करके सम बता दिया वो बोला लिख चिटिंग कैसे होता है कॉलेज में पाई आंसर बता दे वही वाला हिसाब है जो करता है ना सब बैड़े कॉलेज में शीशी आवाज करता है या अपना सिस्टिंटल बना है चार बार पेंट कि नहीं वही वसका प्यूंत कर देखना धूसा ओकald करेगा तो यह बेसिकली आपका तो बाकी सारा चीज सेम है सिर्फ नॉन स्टाटिक मेथड को पहचान होगे कैसे यहां पर क्या होगा नहीं रहेगा इस्टाटिक हड़ी गए तो बस काम फतम अब यहां पर देखो यह तुम्हारा नीचे वाला स्टाटिक रहने दो यह नॉन स्टाटिक है तुम directly class name dot use नहीं कर सकते हो तो यह बोलता है मेरे class का object बनाओ और उसके जगा object तो एक line extra होता है यह जो यहां पर class name dot लिखे होना यह नहीं होगा सिर्फ इसको हटा दो यहां से control x यहां से हटाओ और उपर में बस एक line उपर आके paste कर दो control v कर दिया तो यह class name हो गया class name space object कैसे बनाते class का class name space obj जो नाम देना है देदो equal to new class name और उसके बाद दो bracket लगा और इसको बन कर दो object बन गया obj नाम का यह reference variable से बना ठीक है बस यहां पर obj लिख दो obj सिर्फ यहीं बोलता है अगर तुम non static हो तो directly class name dot नहीं लगाओगे तुम मेरा object बना के call करो हम तुमको call नह नहीं करने देंगे बरना फिर ठीक है ऐसे बोल देता है ठीक है तो यह समझ लो तुम अपने 200 call लगा रहे हो लेकिन बोलता क्या है your call is diverted to another number समझ गए वह वह वला हिसाब है ठीक है तो जो डाइवर्टे to another number है न बस यह diversion और कुछ नहीं है और जो यहां पर obj बनेगा इसक अलाकर दिखा देते हैं अभी 90 और 80 जा रहा है 40 और 20 नहीं जा रहा है याद रखना 90 और 80 दिया है तो यहां पर यहां पर रन करो और देखो आंसर क्या था तो बिल्कुल कि यहां देखो 170 आगया अगया तो यहां अब यहां नो टू मेसे को देख लेड़ें कि यह रहा रहा है चलो यह वाला मृति और कर दिया नाम जो था टिक में भी लिखे है ना इसी के लिए पहले यह कर देते हैं उसके बाद फिर फिर पूछेंगे चलो ठीक है समझ गया का निए तो अब तो समझ गया ना मैथट को कॉल हो रहा है जो नाम दो वही नाम से कॉल होगा अब बताओ कि अभी भी यहां भाई सा पर टाल करने से सबसे पहले क्या देखना है फैर कभी कॉल करो ते सबसे पहले क्या देखना है सबसे पहले तेखना है कि सबसे पहले लाइए तो लिखा है सबसे पहला लाइए और हम लोग यहां पर class name.use कर रहे हैं तो possible है क्या करना होगा यहां पर आओ और जिस class में होता है उसी class का या तो class name use होता है या तो उसी class का object बनता है याद रखना है और यहां पर लिख दो समझ गए कानी क्या हो रहा है यूसुफ पंकज अंशू समझ में आ रही है कानी क्या है चलो तो यहां पर basically हम लोग सारी चीजों को समझ चुके है कि call कैसे होता है और अभी हम लोग यहां से कुछ output निकल रहा था इसलिए हम लोग क्या दे रहे थे return type दे रहे थे correct yes or no तो जब भी return किसी चीज़ को करते हो कभी भी किसी भी चीज़ को return अगर करते हो तो इस चीज़ का ध्यान दखना है कि हम लोग एक यह return keyword यूज कर रहे हैं देखो यहां चीज़ को return करें उस type का समान भी हम लिख्रा बहुत important े अगर नहीं लिखोंगे तब ही error यह तो तीन चीज़ का ध्यान दिया जाता है एक अगर return करना है तो यह return कर रहे हो और आप उसी टायफ डरविकर लिख backwards तो डेटा टाइप रिटन कर रहे हो और तीसरा चीज है कि उसको जब भी रिटन होता है कोई चीज तो जमीन में नहीं छोड़ सकते हैं तो उसके लेए कोई कंटेनर होना चाहिए, करेक्ट जब भी कॉल करोगे तो कुछ कॉपी पेन लेका बैटना होगा, आगी ना पैठना होगा ना, store करने के लिए, तो ये तीन चीज़ का दियान दोगे, और कुछ नहीं है, functions बस यही है, वो सिफ तुम्हारे काम को असान करता है, functions आयाई क्यों है, थेक है, why did function come into existence, ताकि हम लोग अपने एक code को बार-बार reuse कर सकते हैं, बताओ बताओ, एक बार जो machine बना तो बस यही उसका काम है, function और कुछ नहीं है, function बस इतना साही है, और इसमें सिर्फ तुम्हों को concept क्या दरखना है, static, non-static, return कर रहा है कि नहीं, return कर रहा है, अगर कोई method return नहीं कर रहा है, तो उसका क्या होगा, बताओ, उसका data type क्या होगा, वाइट होगा, जैसे main method हम का main method, यहाँ पे void हटा के हम यहाँ से main method में कुछ भी return कर सकते हैं, क्या हम यहाँ से खुछ भी return कर सकते हैं? तो देखो यह पॉसिबल है तो रहा है देखो नहीं आ रहा है तो रहा है तो रहा है तो यह पूसर सुन लो आंसर सुन लो ठीक है अबन, we definitely can, we definitely can change the return type, ठीक है, but अगर हम रहुआ return type change कर रहे हैं, तो हमारा क्या होगा, we won't get any compile time error, but we won't be able to execute our code, ठीक है, अगर हमारा main method, main method with string args as parameter, ठीक है, अगर string args उसके अंदर parameter है, तो हमारा code नहीं चलेगा, but we can do it, understood, क्योंकि method overloading अगर possible है, तो कर सकते हैं, तो इस चीज का ध्यान रखोगे कभी भी होगा इस चीज का ध्यान रखोगे कि this is possible बट यह हमारा actual main method नहीं है actual main method जो है जो की हमारा option देता है Java में run करने का execute करने का वो वाला आपका public static void main ही होना चाहिए ठीक है बट अगर कोई पूछता है कि क्या हम लोग उसमें से कोई भी return type दे कर सकते है बिलकुर return type दे सकते है बट that won't remain as a first statement that won't remain as the executing point ठीक है we won't be able to execute our Java program ठीक है we can write it that will serve as a different method ठीक है not the actual main method which the JVM use to start our program वो वाला main method नहीं होगा यह दूसरा main method होगा ठीक है because we can have multiple main methods इस वज़े से यह possible है understood yes or no ठीक है तो इस चीज का बिलकुल ध्यान रखोगे यह interview में पूछा जाता है ठीक है तो I believe with this I am done with today's session not do today's session अभी एक question बताना है जो कि मैंने promise किया तो I'll do it अगर method समझ गए हो ताब बताओ method समझ गए हो सब कोई किसी हो कोई तो आज आते हैं next question के उपर में अगर आप लोग method समझ गए हो तो तो आज आपको एक नए question को सिखाने जा रहा हूं और प्लीज ध्यान से देना specially those who will be appearing for experience उनके लिए खास के है तो यहाँ पे है कि याद है हम लोग कोई भी अगर हमको 100 से 100 प्रिंट करना है how can I do it को मुझे help करेगा चलो कैसे करोगे चलो बता दो और फिर class करते हैं चलो बता दो मैं लिख दे रहा हूं print 1 से 10 करते हैं 100 नहीं करते हैं ठीक है यहाँ पे underscore का डैश करने मुझे ठीक है चलो so how can we do it कौन बताएगा चलो who will help me out हम लोग जनरली इस तरह से करते हैं फॉर ले लो वाइल ले लो कुछ भी ले लो ठीक है यानि लूप लेते हैं राइट यह और इसके बाद में ब्रैकेट्स दे दो और इसके बाद करो system.out.println और उसके बाद आई को प्रेंट कर दो यह करके देखो बिल्कुल हमारा अंसर आएगा वन से 10 तक प्रेंट होगा बट एक बर सोच के देखो क्या without loop possible है without loop loop यूजी नहीं करना while loop ना आपको do while loop ना for loop possible दिख रहा है नहीं अब मत बोलना अरे में स्टोर करकर कर देंगा फैजान भाई अरे को भी करोगे तो फिर बोलो कि फॉरी चूज करें कर सकते हैं ठीक है तो पॉसिबल है आज नहीं पॉसिबल है तो इंस्टेड ओफ एक्चली डूइं अनिधिं इन इन यहां से हमनों कुछ रिटर्न नहीं करना है यहीं पर प्रिंट कर देना है समझ गए क्या करना है यहीं हमै पर प्रिंट कर देन तो हम इसके अंदर क्या करते हैं एक टो पहले हम को नंबर को नंबर को by इंट और यहां पे यहां पे हम वाली टाल देते हैं चलो न बोड़ टिक है नंबर के लिए न और यहां आन प्रिंट करें है छो जयां वाल करें तो सबसे सबसे पहले क्या देखना है? सबसे पहले देखना है की बचल मेंब श्री दॉटुक है? और एक चीज़ आप लोगो शाद पता है कि नहीं पता है तो अगर same class के अंदर है ना तो class का नाम नहीं भी लिखोगे तब भी चल जाता है देखो मैं लिख कर दिखा रहा हूं लेकिन good way knowledge के लिए ये समझ लो जैसे मैं 3 दे रहा हूं तो ये देखो बिल्कुल चल रहा है देखो चल रहा है ना कोई दिक्कत नहीं अब मैं run करके तो आपको class name यूस करना होगा समझ गए याद रखो class name dot method name होता है ठीक है understood लेकिन यहां पर नहीं हो अब देखो मैंने 3 दिया था ये क्या प्रेंट किया 3 3 प्रेंट किया है ना हां कि ना हम इसके अंदर जो नंबर देंगे मेरे को वही प्रेंट करके देगा तो हमना इसको थोड़ा वन से हमनों यहां 10 लिग दिए हैं लेकिन हम वन से 5 करके दिखाएंगे क्योंकि हम उसको dry run भी कर देंगे ठीक है ताकि आपको समझ में आजा क्या हो रहा है ठीक है यह method को रहने दो और इसको जैसे हम लोग करते थे ताकि बाकी लोग यह नहीं हो भाई लास नेम डॉट करके जैसा था वैसी इज़त से रखते हैं कंट्रोल वी डॉट ठीक है हो गया सेम चीज़े कोई दिक्कत नहीं है याद रखना स्टाटिक के साथ नहीं है अगर सेम क्लास में तब यह possible है दूसरे क्लास में रहे लगा नहीं होगा क्लास नेम डॉट करके लगाना होगा और क्लासम किसका लिखते हैं एक तो अ तो अभी हम क्या करते हैं अगर मालो हमको चेक करना है वन से फाइव तक है इस तो हमने स्टार्ट करना है कहां से तो वन से स्टार्ट करना है अगर स्टार्ट अगर स्टार्ट अगर स्टार्ट इकोल टू टैन आपको तब क्या करना है तो अब यहां पर बात हो रहा है कि हम अगर यहां पे यह करने की कोशिश करें, देखो, यह करने की कोशिश करें, यह method कॉल करने की, तब क्या होगा, सिर्फ ध्यान देना राम से, कुछ नहीं है, ठीक है, और यहां पे मैं दे दे रहा हूँ, यहां पे आपका start को, ठीक है, यहां पे मैंने दे दिया start को, if start less than 10, 10, तो यह करो, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है, यहाँ पे क्या होगा, वो 1 ही print करेगा, ठीक है, देखो 1 print किया है, तो यहाँ पे डाले कोई फाइदा नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर इसी चीज़ को, इसी चीज़ को हम यहाँ से हटा दे, control X, control X, ठीक है, और य यहां पर क्या करते हैं यहां पर हम start को number दे देंगे तो start हमारा क्या लेगा तो चलो देख लेते हैं सबसे पहले तो यहां print को call करना है तो print method यहां पर start लेगा नहीं तो प्रिंट 1 no और no यहां start देना होगा start तो बताओ अभी मैं क्या दे रहे हैं यहां पर कि अभी यहां पर क्या होगा बताओ कि अरे प्रोग्राम से में मेधड से चलता है भाई कि यहां start के अंदर सबसे पहले आएगा start को वन करेगा स्टार्ट को वन किया उसके बाद पिर कहां जाएगा बताओ करी ने अंदर जा रहा है यह जा रहा है यह गया तो यह जाएगा तुम्हारा no के अंदर क्या कॉपी हो गया तो अभी यह क्या प्रिंट करेगा अब यह आके चेक करेगा इफ no is less than equal to 10 करेक्ट है yes or no करेक्ट है तो अभी no के अंदर वन था यह क्या किया यह करेगा तुम्हारा print no.no फिर इसके अंदर वन जा रहा है तो फिर यह पिर से same method अपने आपको कॉल कर रहा है देखो अपने आपको कॉल कर रहा है देखो तो फिर यह अपने आपको कॉल करें इसके अंदर जाएगा फिर no के अंदर वन है तो यह फिर क्या प्रिंट करें फिर वन प्रिंट करेगा yes or no अगर यहां से अगर यह सेकेंड टाइम इसको क्लिट करने से पहले अगर हम यहां पर क्लस कर दें अब क्या जा रहा है यहां पन पहले हो गेंदा प्रिंट हो रहा है यहां पर अचा सब्सक्राइब अचा जो नीचे होगा न सबसे अधर वह तो पहले प्लस कर देगा उसके बाद प्रिंट करेगा नीचे यह अधर वह प्रिंट नहीं हो रहा है यह प्रिंट नहीं हो रहा है कशल लत पहले हो जा रहा है ना उसके बाद वह CSC कर रहा है लाच ट्राइं करे रहा है यह gameplay कर तारड जाजन एक किल रहे है तुम आपने दोस्तों फोन करांट कर बोल रहरे समझ गहें अपने आपको बार बर कॉल कर रहा है यहां पर रन कर दिखाता है यहां देखो यह क्या हुआ 12345678910 टैन यहां से इक्वल टू हटा दो वांगो बाहर प्रिंट कर दे रहे हैं ठीक है तो वो गया और यहां पर यहां से लेकर 10 तक होगा गया विदाउट उज़िंग लूप्स हो गया न हां कि न अब आज आओ देख लेते हैं ड्राई रट हो पता है थोड़ा से कंफीजन होगा आप को लेकिन ड्राइरन देखो यह प्रिंट स्क्रीन मार के मैं यह पेस्ट मार दे रहा हूं थाकि इफ एनिबड़ी वन्स तो रेफर टू राम से बैटके रेफर करना और समझ्य कोशिश भी करना तो यहां पर आ जाते हैं और सबसे पहले इसका ड्राइरन देख तो चलो स्निप लेए और इसको देखते हैं क्या हुँ रहा है को कि करते हैं कि दो कुछ नहीं है गर आसान से देखोगे देखो सबसे पहले तो पता प्रेट्टेンド यह दिल्대 चलता है और तो कुछ नहीं चलता है यह तुम्हारा एक जगा बनाया जिसका नाम है स्टार्ट के अंदर क्या यह इस मेथड़ कॉल किया जैसे यह कॉल करेगा यह पूरा उठके चला जाएगा इस मेथड के अंदर करेक्ट यह सॉनो अब गया इस मेथड के अंदर यह क्या इस अप्रिंट कर दिया इसने यहां प्रिंट कर दिया मैं यहां प्रिंट कर रहा हूं फिर इसके बाद आया आप चेक कर इफ एनो लेस दें टेन टेन है तो यहां प्लस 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 किया था-एनो वन तक तना हो जाएगा अब इसके बार आया फिर यह इस लाइन पर आया इस लाइना बहार मत निकलो वापस से तुम इसको काल करो और वहां कितना है यहां से जब यहां गया तो यह वाला कितना हो जाए गा फिर से अब यह मैं इसके अदर ही आएगा अब यह करेगा तो नो के अंदर अभी टू है तो क्या प्रिंट करेगा तू को करेगा इसके बाद फिर अपने आपको कॉल कर रहा है तो फिर यह घुम के यहां आएगा हो जैए अब अनदर अनुक के अंदर त्री था कितना हो गया भी अफिर यह च्छेक करें अभी ब्लेस तेन तो समझ गया कहानी क्या हो रहा है अब पूरा करके तो नहीं दिखाऊंगा 10 तक समझ गया कहानी क्या हो रहा है पस यही तरीका है विदाउट यूजिंग लूप आप कैसे बन से 100 तक प्रिंट कर सकते हो समझ गया यह एक इंपॉर्टन क्वेशन है खास के समझ गई फॉर एक्पिरेंस रोल एक यह बहुत इंपॉर्टन क्वेशन हो जाता है तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखोगे तो कैसे होता है यह क्वेशन तो चलो इफ एनिबडी इस हविए ने डाउट्स ना तो विए दन वी तो स्थेशन फ एफ ए बिली आप इस चीज के दिए फॉर्टन क्वेशन है तो पर लाग जाते हैं तो आपक बाद एक पर दो प्लीज भी नेंपॉर्टन क्यों प्लीज प्लीज ओवर्टन क्यों चूर्टन क्यों।